Hello friends, welcome back to my channel Radha Madhav collection. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे राधे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम कान्हा जी के लिए बहुत ही ईजी और सिंपल तरीके की ड्रेस बनाएंगे। तो मैं ड्रेस पहना कर दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पे कान्हा जी को ले लिया है, ऐसे हमें चोली पहनानी है और ऊपर की तरफ से हमने इसको देखिए सेट कर लिया पीछे ले जाकर। अब पीछे से हम नैपी ले आएंगे और ये चोली के ऊपर ऐसे रखते हुए फिर हमें ये डोरी बांध लेनी है। ये ड्रेस आप सभी नंबर के कान्हा जी के लिए बना सकते हैं, क्योंकि मैंने सभी नंबर के कान्हा जी के लिए मेजरमेंट भी बताया है और साथ ही साथ मैंने कान्हा जी के लिए कैप बनाना भी बताया है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने कान्हा जी को ये सुंदर सी ड्रेस पहनाई है और आप देख सकते हैं हमारे कान्हा जी इस ड्रेस को पहनकर कितने अच्छे लग रहे हैं। इसका लुक बहुत अच्छा है और मैंने एकदम सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना और कान्हा जी को पहनाना भी बताया है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप भी आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकेंगे। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Radha Madhav collection triple five. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design summer special dress बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए मैंने देखिए यहाँ पे कॉटन के फैब्रिक में से एक पीस कट कर लिया है, क्योंकि हम कान्हा जी की summer dress बना रहे हैं तो कॉटन का कपड़ा आरामदायक रहता है। अब मैं आपको इसका मेजरमेंट बता देती हूँ। तो सबसे पहले हम कपड़े की लंबाई देखेंगे। जब हम यहाँ से मेज़र करेंगे तो कपड़े की जो टोटल लंबाई है वो मैंने 16 इंच यानी कि 16 इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने 3 इंच यानी कि 3 इंच रखी है। तो ये मेज़रमेंट मैंने 4 नंबर के कान्हा जी के लिए रखा है। 0 से लेकर के 10 नंबर तक के कान्हा जी के लिए मैं आपको कपड़े की लंबाई और चौड़ाई बता देती हूँ, जिसे आप किसी भी नंबर के कान्हा जी के लिए ये ड्रेस बनाकर उन्हें आसानी से पहना सकें। तो मैंने देखिए यहाँ पर लिख कर रखा हुआ है, 0 नंबर के कान्हा जी के लिए 8 इंच की कपड़े की लंबाई होगी, 1 नंबर के लिए 10 inch, 2 number Kanha ji के लिए 12 इंच, 3 नंबर कान्हा जी के लिए 14 इंच, 4 नंबर कान्हा जी के लिए 16 इंच, 5 नंबर कान्हा जी के लिए 18 इंच, 6 नंबर कान्हा जी के लिए 20 इंच, 7 नंबर कान्हा जी के लिए 22, 8 नंबर कान्हा जी के लिए 24, 9 नंबर कान्हा जी के लिए 26, 10 नंबर कान्हा जी के लिए 28 यानी कि 28 इंच की आपको कपड़े की टोटल लंबाई रखनी है। अब हम चौड़ाई देख लेते हैं। तो 0, 1 और 2 नंबर कान्हा जी के लिए आपको 2 इंच की चौड़ाई रखनी है, 3, 4 और 5 नंबर कान्हा जी के लिए आपको 3 इंच की चौड़ाई रखनी है, 6, 7 और 8 नंबर कान्हा जी के लिए 4 इंच की कपड़े की चौड़ाई होगी और 9 और 10 नंबर कान्हा जी के लिए 5 इंच की आपको कपड़े की चौड़ाई रखनी है। अब ये जो मेजरमेंट है वो मैंने कैप के लिए रखा है, जो कि मैं आगे आपको बताऊंगी। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, जिसे आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और किसी भी नंबर के कान्हा जी के लिए ड्रेस बनाकर आप इसको आसानी से पहना सकते हैं। अब हमें कपड़े को पलट कर पीछे की तरफ से रखना है और दोनों तरफ से हम एक एक बार फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद अब हमें बीच में से भी फोल्ड करना है और एक के ऊपर एक करके रखते हुए सिलाई लगाकर पट्टी तैयार कर लेनी है।
सिलाई लगाकर पट्टी तैयार करने के बाद अब हम इसमें लगाएंगे लेस। तो मैंने यहाँ पे ये व्हाइट कलर की थ्रेड लेस ले ली है और जिधर की तरफ से मैंने सिलाई लगाई है उधर की तरफ से ही हमें इसमें लेस भी लगा लेनी है। लेस लगाने के बाद अब हमें कपड़े को पलटकर पीछे की तरफ से रखना है और लेस वाली साइड मैंने देखिए नीचे से रखी है। अब हमें सेंटर से एक बार ऐसे फोल्ड करना है, फिर एक बार ऐसे फोल्ड करना है और नीचे की तरफ से दोनों ही पीसेस एकदम बराबर होने चाहिए। इसको हम हल्का सा एक के ऊपर एक करके रखेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। और ऐसे एक के ऊपर एक करके रखने के बाद अब हमें मेज़र करना है और मेज़र करते हुए साढ़े चार इंच यानी कि फोर पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करनी है और यहाँ तक हम एक के ऊपर एक करके रखते हुए सिलाई लगाकर इसको ज्वाइंट करेंगे। ऊपर से हमें इतनी जगह खुली छोड़नी है जिससे हम इजीली कान्हा जी को ड्रेस पहना सकें। सिलाई लगाकर मैंने देखिए लगभग साढ़े चार इंच तक इसको ज्वाइंट कर लिया। अब हम ड्रेस को पलटकर पीछे की तरफ से रखेंगे और मैंने यहाँ पे ये डोरी ले ली है। तो हमें क्या करना है, एक बार हम पतला सा फोल्ड करेंगे, फिर हमें ये डोरी रखनी है और एक बार और फोल्ड करना है, फिर इस पे हम सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाकर मैंने देखिए डोरी भी ज्वाइंट कर ली है और अब Kanha Ji ki dress बनकर बिल्कुल तैयार है। हम कैप बनाएंगे। तो कैप बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फिर से एक पीस कट किया है और इसका भी मैं आपको मेजरमेंट बता देती हूँ। तो इसकी जो यहाँ से यहाँ तक की लंबाई है वो मैंने आठ इंच यानी कि एट इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने थ्री इंच यानी कि तीन इंच रखी है। तो मैं सभी नंबर कान्हा जी के लिए कैप का मेजरमेंट भी आपको बता देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, जीरो, वन और टू नंबर कान्हा जी के लिए आपको सिक्स इंच की कपड़े की लंबाई रखनी है। थ्री, फोर और फाइव नंबर कान्हा जी के लिए आपको एट इंच की कपड़े की लंबाई रखनी है। सिक्स, सेवन और एट नंबर कान्हा जी के लिए आपको टेन इंच की कपड़े की लंबाई रखनी है और नाइन और टेन नंबर कान्हा जी के लिए आपको ट्वेल्व यानी कि बारह इंच की कपड़े की लंबाई रखनी है कैप के लिए। अब चौड़ाई देख लेते हैं। तो जीरो, वन और टू नंबर कान्हा जी के लिए आपको टू इंच की चौड़ाई रखनी है। थ्री, फोर और फाइव नंबर कान्हा जी के लिए आपको थ्री इंच की चौड़ाई रखनी है। सिक्स, सेवन और एट नंबर कान्हा जी के लिए आपको फोर इंच की चौड़ाई रखनी है और नाइन और टेन नंबर कान्हा जी के लिए आपको फाइव इंच यानी कि पाँच इंच की चौड़ाई रखनी है। तो मैंने ऐसे एरो भी बनाया है जिससे कि आपको समझने में आसानी होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पे मैंने कान्हा जी का नंबर लिखा हुआ है तो इसलिए आप आसानी से इसको समझ सकेंगे। तो अब हम कैप बनाना कंटिन्यू करते हैं। हमें क्या करना है, इसको हम पलट कर पीछे की तरफ से रखेंगे और सिर्फ एक साइड से हमें इसको डबल फोल्ड करना है। एक बार हम फोल्ड करेंगे, फिर एक बार और फोल्ड करेंगे। ऐसे डबल फोल्ड करते हुए हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। एक तरफ से डबल फोल्ड करते हुए मैंने सिलाई लगा ली है और अब मैंने यहाँ पे सुई धागा ले लिया है। तो जो डबल फोल्ड करके सिलाई लगाई है यहीं से हम देखिए इसको छोटे छोटे से टक भी कर लेंगे। ऐसे हमें लास्ट तक इसमें टाँके लगाने हैं।
टक करने के बाद अब हमें कान्हा जी के साइज के हिसाब से कपड़े को फैलाना है ये, या फिर आप चाहें तो देखिए ऐसे मेजर भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने कान्हा जी को ले लिया और ये चार नंबर के Kanha Ji ki dress है और मेरे कान्हा जी भी ये चार नंबर के हैं। तो इस तरीके से जब हम इसको मेजर करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको साइज पता चल जाएगा। इस हिसाब से आप इसको फैला भी सकते हैं। ऐसे करके फैलाना है हमें और फिर लास्ट में हमें इसको यहीं पे टक करके लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद अब आप देख सकते हैं इसका लुक कुछ ऐसे आएगा। अब हमें किनारे से इसको एकदम प्लेन करना है, यहाँ पे चुनट नहीं होनी चाहिए दोनों साइड से, और बीच में से हम फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए बराबर करके रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको जॉइंट कर लेंगे। किनारे से सिलाई लगाकर जॉइंट करने के बाद अब मैंने फिर से सुई धागा ले लिया है और ऊपर की तरफ से भी हमें देखिए थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए फिर ऐसे इसको टक करना है और खींच कर टाइट करते हुए लॉक कर लेना है, जिससे कि ऊपर की तरफ से ये लॉक हो जाएगा और कान्हा जी की कैप भी बन जाएगी। लॉक करने के बाद जब हम इसको पलट कर सीधा करेंगे तो देखिए कान्हा जी के लिए कैप बनकर भी बिल्कुल तैयार हो गई है और ड्रेस तो हमने पहले से बना कर रखी है। तो कंप्लीट ड्रेस का लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। तो thank you friends, thanks for watching.